नमस्कार, स्वागत आप सभी का पाहड टीवी पर मैं हूँ आपके साथ परीधी जोशे चलिए बुलेटिन की शुरुआत करूँगे उससे पहले हेडलाइन्स आशकारी कत्रियों ने बारा सुत्री मांग पत्र उपजलादिकारी के माध्यम से मुख्य मंत्री को भेज़ा उदम सिंग नगर में किसानों निकाले जुटे दिखा कर सीम का किया वी रोद पुलिसने की अगरफतार मसुरी में कैमल बैक रोड स्टे तैतिहास दिखावा घर बुस्खरन की जद में सीम पुशकर सिंग धामी के रिवसानम बोर्ड एक्ट की नियमाली में संचोधन के जाने के बयान के बाद तीर्थ पुर्हुईतों ने के धामी जारी अंदूरन को फिला स्थ घित कर दिया है तीर्थ पुर्हुईतों ने कहा कि सीम ने जो गोशना बौर्ड को लेकर की है उस पर एक महा के भीतर कारवाई होनी चाई अगर ऐसा नहीं किया तो तीर्थ पूर्होईत समाज 1 सितंबर को जिला मुख्याले में विश्यार प्रदर्शन करेगा अपनी बारा सूतरी मांग जिसमें आशा वरकरों को सरकारी सेवा का दर्जा देने और नियुंतम 21,000 रुपय वेतन लागो किया जोए जब तक मास्तिक वेतन और कर्वचारी का दर्जा नहीं मिलता तब तक आशाओं को भी अन्य स्कीम वरकर्स की तरहे मास्तिक मानदे फिक्स किया जाए आशाओं को सेवा निवरित होने पर पेंशन का प्रावधान भी किया जाए थराली में भाश्मा कारिकरताओं ने कॉंग्रेस और पूर विधायक डॉक्टर जीतराम का पुतला फूका और मुर्दाबाद के नारे लगाए कहा कि डॉक्टर जीतराम ने विधायक मोनी देविशा पर भधर चिपणी की जिससे पूरे प्रदेश से लेकर विधान सबात तक सभी नारी शक्ति का अपमान किया गया है पटी दोग की 23 ग्राम पंचायतों के 46 गाओं में सड़क शिक्षा, स्वाइस, पेजल, विधुत और नेट्रोकिंग जैसे मुलबूत सविदाओं की बहाली के लिए चेतरे नागर को द्वारा स्थान गुलर में पुनार संगच समीती के निर्मान के लिए बरसों बाद समस्तत जंता को बदाई देता हूं कि आज युवाओं ने और हमारे पुराने साथियों ने मिलकर एक सम्युक्त संगर समीती आपर बनाई जो कि दोगी के विकास के लिए जो कारे चूट गए हैं और यहां पर जो योजनाई चल रही हैं सरकार की उसमें रोजगार के लिए संगर्स करेंगे और इस तरह से मैं सबको बदाई देता हूं और हाधिक दन्यवाद देता हूं तो यह जो पूरा चेत्र जो दोगी पटी चेत्र पड़ता है एक जो ढगर कि आज हम सब इकटा होगर के इस चुछ के लिए लड़ाए लएंगे और जब सरकार इस बात को नि उधरम सिंग नवर में मुखी मंसुरी के दो दीवसी द्वारी का विरोध करना किसानों के लिए भारी पड़ गया तेनी क्रिशी कानुनों के विरोध प्रदशन के दौरान रूदरपूर में काले जंडे दिखाने जो रहे किसानों की पुलिस धका मुकी के साथ तीखी पुलिस ने गिरफतार कर लिया जहां किसानों ने जम कर विरोध किया जखोली ब्लोक इंतरगर्ट पूर में तिमली की रोड़ा मल्ला मोटरमार को श्वासंद्वारा सुईक्रिती मिली थी जिसके बाद तिमली से मरोडा तक मोटरमार का निर्मान कारे पूर्ण हो चुका लेकिन मरोडा से किरोडा तरला के मोटरमार का कार अभी तक शुरू नहीं हुआ है जिसको लेकर पूर्व चात्रसंग अध्याक शंकित उन्चोली ने सत्पाल महराज को ग्यापन सौपा वहीं जखोरी ब्लोक में शेतर जंता की मांग पर पूर्वी बांगर को पशिम बां सत्पुले में मानियक परियाटन मंत्री, P.W.D. मंत्री सत्पाल महराज जी से आज हम लोगों ने भेंट करी और उनको ग्यापन भी सौपा है अपनी छेतर की तमाम समश्चाओं को लेकर के जिनमें से एक जो प्रमुक समश्चा थी कि पूरी बांगर और पश्मी बांगर क जो जोडने वाली सड़क थी ताकि वह चेतर परियाटन हब के रूप में विक्सित हो सके उसको लेकर के उस सड़क का जल से जल निर्मान हो इसकी मांग हम लोगों ने सत्पार महराजी से की है उसके अलावा जो एक मांग है कि तिमली से लेकर के किरोडा तल्ला तक जिस हम लोगों को सकारत्मर्त आसफन दिया तो हम लोग आगे भी इन सबी मांगों के लिए संगर्ष करते रहे हैं बतादे की प्रदेश स्तर्य सफाई कर्मचारी संक्यावान पर ठेका प्रथा समीत 11 सूत्रे मंगों को लेकर सफाई कर्मचारी बीदे 5 दिनों से काम बंध हर्ताल कर रही है। प्रदेश के चुकिसा स्वासा चुकिसा शिक्षा आप्दप्रबंदन और पुनरवास्त मंत्री डौक्रद हनसिंग रावत ने अपने एक दीवसे जनपत ब्रहमन के दोरांज जूलाक कारले सभागार में स्वास्ते बिभाग की समिक्षा बैठक लिए। और लगवग पाँच हजार स्वास्ते बाग की न्यूटिया करें। और मैंने आज यहां भी तार्गेट दिया है। राज्जिक में सभी स्यूमों को काया है कि पचास दिल में सारी न्यूटियां हमको फोली करें। और मुझे आसार विश्वास है कि जो हमारा टास्क है पचास दिल का यह 100% पूरा होती है। विकास खेंड मुंसियारी में सभास विभाग के रीड आशाओ ने तैसल मुख्यारे में एकत्रित होकर जोरदार प्रदर्शन किया। जोरदार प्रदशन और नरेबाजी का राशाओ ने अब जिलादिकारी मुनसियारी के माधिन से मुखे मंत्री को ग्यापन भेजा गया भीवाले मंहाटा के मतलब दूरसा चैनित करेंगे और हम आगे मुख्य मंघरी से भी पूछना चाहते हैं कि सपकां अंब मेहला सौगत हो रहा नहीं है लेकिन हम क्या मेहला नहीं है हम जन सेवा नहीं कर रहा है हम इतने जो दो आजार शार से हम सेवा करते करते यहां पो जो चोटे मोटे चीजों के लिए हमको बार बार परिशान करके हमें 50 रुपया 100 रुपय के शाब में दिया जाता है उसका हमें बिल्कुल लालस नहीं है हमको सिर्फ मांदी दिया जाए और आसाओं को जो पोबिट के बाड़े में बोला गया था कि परते केस में 1000 रुपया द पुड़े 14 वर्ष बीद गए है आज तक हमने बिना मांदे का बिना कुछ चीज का हम आगे यहां तक पोँचे हुए है अपने बलबोते से अन्यथा आज अगर इस मांग को पूरा नहों पाए तो आने वाले समय में हम जहां वहरादून तक क्यों न जाए हमारे मांग पू प्रश्वासन की पहल से मलितास सितबीडी पांड़ा चिक साले में बन रहे बच्चों के इलाज के लिए चिल्डरन वाड को एक आकर्षिन के साथ उनके वातावरन में ढालने का सरान्य प्रयास किया जोरा है जिसमें वहां के परदों और बेडशीट दिवारों में काटून टेडी बेर की तस्वीरों के साथ प्रदश्वित किया जोरा है जिसे वहां पर इलाज ही तू आने वाले बच्चों को अपने घर का जैसा वातावरन मिल सके साथ ही बच्चों के खेलने के लिए एक मेनी प्लेस्टेशन की सुविदा वार्ड में ही बनाई जोरी है नंदर प्रैक सफाई कर्मिचारियों के हरताल पर होने की कारण खुद नगर पंच्चों तदिक्ष और कर्मिचारियों के साथ नगर को स्वच्च रुखने का अभ्यान चुलाए गया जिसके कारण नगर को साथ सुत्रा किया गया देखे वैसे तो मैं जाड़ू मैंने कई बार पकड़ा हुआ है क्योंकि मैं स्वच्चता के लिए कटिबंद हूँ और हमारे कर्मचारी भी सफाई के लिए हमेज़ा कोई अभ्यान करते रहते हैं लेकिन इस बार मैं जनता को एक संदेश देना चाहते हूँ क्योंकि हमारे जो सफाई कर्मचारी हैं वो लोग हर्ताल पे हैं और मैं जनता से निवेज़ान करना चाहते हूँ कि अपने चारो तरफ सफाई रखें जब तक कि उनकी हर्ता खतम नहीं होती है तब तक वो लोग सफाई रखें और हमारी कोड़े की गाड़ी आएगी सथा ही वो पूरी कर्मचारी हमारी यह सब अगयरा सब मिलके यह अभियान हमने अभी चलाया है जिसे की जंता जागरू को और अपने जो नगर है उसको सच्छी रखें नेरो इवा के अंदर पॉड़ी के द्वारा ग्राम सभा सिरोली में प्रात्मिव विद्याले में प्रधाना चार में बेटी बचाओ बेटी फड़ाओ अभ्यान के अंतरगाद रिक्षा रोपन का एक्रियम किया और कुछ दिन पूर्व चित्रकला प्रतियोगिता के विजयताओं को पुरस्कृत भी किया गया सितार गंज में आशाकारी कत्रियों ने उपजिलादिकारी कारले के बाहर प्रदशन कर सरकार को उपजिलादिकारी के माधियम से बारा सुत्री मांगों को लिकर मुख्य मंत्री को संबोधत ग्यापन भीजा ग्यापन के मादम से मांगी गई कि उन्हें मुफ्त कारी करता और ना समझ कर जो हम मेहनत करते हैं उसका पैसा दिया जाए मसूरी में कैमल बैक रोड से तैतियासिक हवागर बुसकलन के बाद खतर की ज़द में आ गया है कैमल बैक रोड से अतियासिक हवागर का पुछता भारी बुसकलन होने के बाद ढह गया है जिसे अतियासिक हवागर को भारी नुकसान हो सकता है मसूरी में लगातार होरे बारी से बुसकलन लगातार बढ़वे हैं देभुमी उत्रकंड सफाई कर्मच्वारे संग के नगर पंच्वायत में कारेरत पर्यावन मित्रों ने ठीका प्रथा समाथ करने के लिए पांचवी दिन भी ग्यारा सुत्रे मांगो कर लेकर कारे भाईशकार जारी रहा नगर की सफाई ने होने की कारण जगे जगे के कुडे की धेर लगे रहे शाखा देख्श सुमित पावार ने बताये कि जबता सरकार पूरे प्रदेश में ठीका प्रथा को समाप नहीं करती उनका आंदोलन ज़ौरी रहेगा उत्राखंड की बड़ी कपरों में फिलाल इतना ही बागी अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहेए पाहड टीवी नमस्कार ये है मेरा उत्राखंड